आज हम ICSE के क्लास नाइन्थ के सिलेबस के लिए Java with BlueJ सीखने वाले हैं। इसमें हम चैप्टर थर्ड देखेंगे। इसका नाम है वैल्यूज़ एंड डेटा टाइप्स। तो इसका जो सिलेबस है, इसमें जो पॉइंट्स हम सीखने वाले हैं वे इस प्रकार हैं। कैरेक्टर सेट्स, उसके बाद Unicode and ASCII, escape sequences, tokens, identifiers या वेरिएबल्स उसे कहते हैं, डेटा टाइप्स और टाइप कन्वर्जन। तो इस चैप्टर में इतने पॉइंट्स हम सीखने वाले हैं। अब हम जावा में इस्तेमाल होने वाले कैरेक्टर सेट को देखेंगे। कैरेक्टर सेट का मतलब Java Program लिखते समय हम किन अक्षरों, शब्दों और चिन्हों का प्रयोग कर सकते हैं, इसे कैरेक्टर सेट कहते हैं। तो आमतौर पे इंग्लिश में इस्तेमाल किए जाने वाले सभी शब्द और अंक और कीबोर्ड पर पाए जाने वाले जो चिन्ह होते हैं, वे हम प्रोग्रामिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। और लगभग यही कैरेक्टर सेट सभी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर हम देखें कैरेक्टर सेट के अंदर लेटर्स, डिजिट्स, ऑपरेटर्स और पंक्चुएशन मार्क्स या डिलिमिटर्स। तो हम देखें लेटर्स में अंग्रेज़ी का कैपिटल ए से लेके जेड तक सभी अक्षर, स्मॉल ए से स्मॉल जेड तक सभी अक्षर। तो हम प्रोग्रामिंग में कैपिटल और स्मॉल लेटर्स दोनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा जो डिजिट्स हैं, तो डिजिट्स में जो मूलभूत डिजिट्स हैं जैसे शून्य से लेके नौ तक, तो यही सारे डिजिट्स हम गणित में इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारे डिजिट्स हम प्रोग्रामिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद ये जो चिन्ह हैं गणित में इस्तेमाल किए जाने वाले, इनको ऑपरेटर्स कहते हैं। ऑपरेटर्स में भी जो है यहाँ पर हमारे अलग-अलग प्रकार हैं, arithmetic operators, logical operators, relational operators. तो देखें अरिथमेटिक ऑपरेटर्स में प्लस, माइनस, एस्टेरिक्स, ये जो स्टार है, एस्टेरिक्स है, इसको मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर की तरह हम इस्तेमाल करते हैं। जबकि ये जो फॉरवर्ड स्लैश जैसा जो सिंबल है, इसको हम डिवीजन ऑपरेटर की तरह इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद में ये जो परसेंट का सिंबल है, इसे एक्चुअली मॉड्यूलो ऑपरेटर कहते हैं। तो मॉड्यूलो ऑपरेटर जो है वो दो अंकों का जो डिवीज़न होता है उसमें जो बच जाता है, जो रिमाइंडर है, वो यहाँ पे उसको दर्शाता है। अब उसके बाद हम देखें लॉजिकल ऑपरेटर्स। आपने लॉजिकल ऑपरेटर्स अगर पहले पढ़ा होगा तो आप इन चिन्हों को पहचान सकते हैं। यहाँ पे एंड एंड दो बार लिखा है, इसको सिर्फ हम कहने, कहते समय इसको सिर्फ एंड कहते हैं, एंड ऑपरेटर। उसके बाद में ये दो, दो बार स्टैंडिंग लाइन लिखने पर ये बन जाता है और ऑपरेटर। और जो एक्सक्लेमेशन मार्क है इसको हम कहते हैं नॉट ऑपरेटर, एंड और नॉट. उसके बाद में रिलेशनल ऑपरेटर्स, तो अगर दो अलग-अलग संख्याएं हैं उनकी तुलना करने के लिए हम रिलेशनल ऑपरेटर्स का इस्तेमाल करते हैं। ये है less than, A is less than B, इसको दर्शाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद लेस देन और इक्वल टू, उसके बाद greater than, greater than और इक्वल टू, इक्वल इक्वल। ये जो इक्वल इक्वल है ये दो वेरिएबल्स की तुलना करता है कि क्या वे एक दूसरे से समान हैं। यहाँ पे हम इक्वल और इक्वल दो बार लिखा है हमने। अगर इक्वल सिर्फ एक ही बार अगर लिखेंगे तो क्या होगा, वो बन जाएगा असाइनमेंट ऑपरेटर। दो बार लिखेंगे तो बन जाएगा रिलेशनल ऑपरेटर। उसके बाद में ये एक्सक्लेमेशन मार्क और इक्वल टू लिखने पर ये बन जाएगा नॉट इक्वल टू ऑपरेटर। अब हम देखेंगे पंक्चुएशन मार्क्स, इसको डीलिमिटर्स भी कहते हैं। इसमें है dash, semicolon, colon, question mark, full stop. उसके बाद में ये जो राउंड ब्रैकेट है, ओपनिंग ब्रैकेट, क्लोजिंग ब्रैकेट, और ये करली ब्रेसेस हैं, ओपनिंग ब्रेस, क्लोजिंग ब्रेस। उसके बाद में स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं, ओपनिंग ब्रैकेट्स, क्लोजिंग ब्रैकेट। तो ये सभी लेटर्स, डिजिट्स और ऑपरेटर्स जो हैं हमारे कीबोर्ड के ऊपर पाए जाते हैं, तो हम इसका इस्तेमाल जावा का प्रोग्राम लिखने में कर सकते हैं। अब हम ASCII और Unicode क्या है ये देखेंगे। जैसे अभी हमने देखा कि जावा में हम जो कैरेक्टर सेट का इस्तेमाल करते हैं उसके अंदर हम इंग्लिश के जो सभी अल्फ़ाबेट्स हैं और लेटर्स और सिंबल्स का इस्तेमाल करते हैं। जब हम कीबोर्ड से टाइप करते हैं तो वो कीबोर्ड जो है वो कंप्यूटर में जो लेटर्स जो है वो प्रिंट करता है स्क्रीन के ऊपर। लेकिन जब हम प्रोग्रामिंग करते हैं तो प्रोग्रामिंग करते समय हमको उस कैरेक्टर का जो कोड होता है वो कोड हमको कंप्यूटर में फीड करना होता है, क्योंकि जैसे कि आप जानते हो कि कंप्यूटर में जो सारी जानकारी होती है वो बाइनरी डिजिट्स में स्टोर की जाती है, जैसे ज़ीरो वन वन ज़ीरो इस तरह से। इसलिए हर एक कैरेक्टर का एक अपना कोड होता है, तो उस कोड को वो कैरेक्टर समझता है कंप्यूटर। इसलिए सबसे पहले जब कंप्यूटर बना तो वो जिन देशों में बना, जैसे इंग्लैंड हुआ, इटली हुआ, और अमेरिका हुआ, ये जो देश थे जहाँ पे कंप्यूटर रिवॉल्यूशन की शुरुआत हुई, इन सभी देशों में एक चीज़ कॉमन थी, उनकी भाषाएँ भले अलग थीं, जैसे अंग्रेज़ी है, फ्रेंच है, जर्मन है, ये भाषाएँ तो अलग हैं, लेकिन उनके जो कैरेक्टर्स हैं, जिन कैरेक्टर्स का वो इस्तेमाल करते हैं, वे सभी आती हैं लैटिन भाषा से। तो जो लैटिन कैरेक्टर सेट है उसको उन्होंने डिजिटाइज़ किया तो वो बन गया ASCII कैरेक्टर्स। तो इसका नाम है American standard code for information interchange. तो इसके अंदर जो लैटिन के कैरेक्टर्स हैं वे यूरोप के लगभग सभी लैंग्वेजेस में इसका इस्तेमाल होता है। तो हम भारत में भी, चूँकि हम इंग्लिश में ही ज़्यादातर प्रोग्रामिंग करते हैं, तो हम जो है ये ASCII का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इसके बाद जैसे जैसे कंप्यूटर का इस्तेमाल दूसरे देशों में बढ़ा, जैसे रशिया हुआ, चाइना हुआ, इन देशों की जो कैरेक्टर्स हैं, कैरेक्टर सेट हैं, वे लैटिन से अलग हैं। जैसे हिंदी है, ये भी लैटिन से अलग है। तो इन भाषाओं को भी उन्हें अकोमोडेट करने की ज़रूरत पड़ी। एक्चुअल प्रोग्रामिंग में तो हम हिंदी का इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन जो आउटपुट हम डिस्प्ले करते हैं, आउटपुट डिस्प्ले करने के लिए हमको हिंदी कैरेक्टर्स को टाइप करने की ज़रूरत होती है। इसलिए इन दूसरी लैंग्वेजेस को भी अकोमोडेट करने के लिए Unicode बनाया गया। तो ये शायद यूनिवर्सल कोड का शॉर्ट फॉर्म है Unicode. तो Unicode के अंदर दुनिया की जितनी भी लैंग्वेजेस हैं, सारी लैंग्वेजेस के ब्लॉक्स हैं। तो हमारे लिए वो एक ब्लॉक है, उसका नाम है देवनागरी ब्लॉक। तो देवनागरी ब्लॉक में हम भारत की जो देवनागरी लिपि से संबंधित भाषाएं हैं, जैसे संस्कृत है, हिंदी है, मराठी है, उसके बाद सिंधी भी है और नेपाली भी है, इन सभी लैंग्वेजेस में हम देवनागरी का इस्तेमाल करते हैं। तो Unicode के देवनागरी ब्लॉक का हम इस तरह से इस्तेमाल करते हैं। और इसके अलावा जैसे दूसरी भाषाएं हैं, तमिल है या फिर उर्दू है, तो इनके भी अपने अपने अलग ब्लॉक्स हैं। तो बेसिकली ASCII जो है वो है लैटिन कैरेक्टर्स सेट है, या आप, आप कह सकते हैं कि इंग्लिश कैरेक्टर सेट है हमारे संदर्भ में। और Unicode जो है वो दुनिया की सभी लैंग्वेजेस का जो कैरेक्टर सेट उसके अंदर है। तो हमारे लिए इतनी जानकारी काफ़ी है। तो अब हम यहीं रुकते हैं। अगले वीडियो में हम जावा के टोकन्स के बारे में जानकारी लेंगे।